एपिसोड शुरू करने से पहले एक बात कहूंगी, आप सभी प्लीज लाइक जरूर किया करे तभी मैं आगे स्टोरी कंटीन्यू अपलोड कर पाऊंगी वही पार्टी वाली रात को जब पार्थ प्राद्विक को घर छोड़ देता है तो वो और निधी ही कार में थे निधी बहुत जरी हुई थी पार्थ कार रोपकर निधी का चेहरा अपने हाथों में भरता है देखो निधी यही ठीक होगा कि तुम सारा सच दर्शन को बता दो बरना बाद में भी ये सच्छाए उन्हें पता चलनी ही है और जब हमने कुछ गलत किया ही नहीं तो कैसा दर ब करने लगता है सब ठीक होगा निधी चिंता मत करो मैं हूँ तुम्हारे साथ पार्थ उसके बाद कार चलाता रहता है उससे एक लेट नाइट आइसक्रीम पारलर दिखता है वो कार रोक कर निधी के लिए चोकलेट आइसक्रीम लाता है निधी को कुछ होशी नहीं था कि कार रुकी कब वो उसमें से उतरा और अगले ही पल वो कार के अंदर था और निधी की तरफ आइस्क्रीम ला कर देता है निधी जैसे सपने से बाहर आती है और बोलती है I am sorry मैं नहीं खाऊंगी प्लीज मेरा बिल्कुल मन नहीं है पार्थ बोला निधी अपना मूर ठीक करो स सब ठीक हो जाएगा ऐसे टेंशन लेने से क्या ही होगा चलो आइस्क्रीम खाते है नहीं निधी ने मना किया पार्थ बोला मेरे लिए निधी प्लीज उसके बाद निधी उससे आइस्क्रीम ले लेती है उसके बाद वो निधी को घर छोड़ कर चला जाता है वही उसी रात कॉल अन्नोन नंबर से थी वो डरते हुए कॉल उठा लेती है कॉल से आवाज आती है जो कि जै की थी हेलो निधी कैसी हो आई लब यू बेबी निधी की डर के मारे हालत खराब थी वो बोली तुम तुम तुम्हारी अकल ठिकाने नहीं आई इतनी मार खाने के बाद मुझे छोड़ दो समझे जै बोला क्यों निधी पहले तुमने मेरा यूज किया फिर तुमने दर्शन को फसा लिया और उसके बाद बहुती चालाकी से तुमने पार्थ को भी फसा रखा है अपनी बकवास बंद करो वरना वो रोते हुए बोली जै बोला वरना क्या करोगी निधी तुम अब मेरा कुछ नहीं कर सकती पता है क्यों निधी ने डरते हुए सवाल किया क्यों क्यूंकि मैं जिन्दा हुए नहीं मैं मर चुका हुआ हा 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 वो शैतानों की तरह हसने लगा निधी ने तुरंट फोन फेक दिया नीचे और तुरंट अपने बिस्तर पर सिकोड कर रोने लगी आसपास देखने लगी उसे बहुत डर लग रहा था कब रोते रोते उसकी आंख लग गई उसे पता ही नहीं चला वहीं प्रिया को आदविक छोड़ने जाता है कॉलेज आज प्रिया आदविक से कार में बिलकुल चिपकी हुई थी आदविक को भी प्रिया को हाथ पकड लेती है आदविक उसका हाथ पकड कर छुड़वाता हुआ बोला जाओ बच्ची शाम को घूमने चलेगे न प्रिया बोलियाज नहीं जाती बस आज प्लीज कल से पक्का जाऊंगी कल से अच्छे से पढ़ाई करूंगी प्रोमिस हीरो आज रहने दो ना मुझे आपके साथ रहना है नहीं बच्ची जाना तो पड़ेगा चलो वो उसका हाथ पकड कर बेहद नर्मी से बोला प्रिया उसके हाथ को नहीं छोड रही थी इसलिए वो बोला बच्ची जिद नहीं चलो नहीं जाना ना आज आपके साथ रहना है वो बहुत गुस्से से बोली क उसकी नसे दिखने लगी उसका ये रूप देखकर आद्विक हैरान था। फिर अचानक प्रिया ने उसका हाथ छोड़ दिया और नीचे बैठ गई घटने मोड़कर आद्विक ने एक गहरी सांस ली और नीचे बैठ कर प्रिया का सर उपकर उसकी आँखों में देखते हुए प्रिया भी उसकी आँखों में देखने लगी। वो किसी जिद्दी और अकडू बच्चे की तरह बेटी थी। आद्विक उसे छोटी आँखे करके घूर रहा था और प्रिया नीचे अपनी उंगली से फ्लो पर कुछ डिजाइन जैसा बना रही थी। आद्विक उसका और उसे अपनी और खीच लिया और उसके चहरे को प्यार से हाथ में भर के बोला तुम चाहती हो ना मेरे साथ रहना। प्रिया हामें सरहिलाती है। आद्विक बोला मैं तुमसे बहुत प्यार करूंगा तुम्हारा ख्याल भी रखूंगा जो चाहिए सब दूंगा तुम् प्रिया उठकर खड़ी हो गई और आद्विक को कसकर गले लगा लिया आद्विक ने भी उसे अपनी बाहों के घेरे में ले लिया वो बोली पर हीरो आपके बिना ना मुझे कुछ अच्छा नहीं लगता आद्विक बोला मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूं साथ होने के लिए ह हीरो मैं जाओं वो मुझ लटका कर बोली तो आद्विक ने उसकी चिन को चूं लिया और बोला जाओ देखना तुम्हें सर्प्राइज दूंगा ओ के मेरी प्यारी बच्ची प्रिया मुझ लटका कर आद्विक की तरफ देखते हुए जाने लगी आद्विक ने मुस्कुर कर बाई किया तो उसने भी पाउट बना कर बाई के दिया उसके बाद आद्विक कुछ देर तक उसी और देखता रहा आज प्रिया का बेहेवियर बहुत अजीब था खेर वो ज्यादा ध्यान न देते हुए वहां से चला गया वही प्रिया क्लास में मन लगा कर पढ़ रही थ कि हर लेक्चर के बाद उसने कॉल करके आद्विक से बात की वो बहुत मेहनत से क्लास में ध्यान दे रही थी क्योंकि उसे आद्विक को शाम को सब बताना था वही स्नेहा आज कार्तिक के कैफे में नहीं गई थी वो अपनी क्लास लेने गई क्योंकि इतने दिनों से उसने नोट्स भी नहीं लिये थे जब कार्तिक को ये पता चला कि स्नेहा आई है आज कॉलेज वो उसका लेक्चर खतम होते ही उसकी क्लास के बाहर खड़ा हो गया पर स्नेहा ने उसे इगनो किया और आगे जाने लगी अब उसे कार्तिक से कोई भी बदला या प्यार का नाटक नही करना था इसलिए उसने अपने काम से काम रखना ठीक समझा पर कार्तिक को स्नेहा का ऐसा तरीका समझ नहीं आया वहीं सुबह जब निधी सोकर उठी तो उसने टाइम देखा बारा बज रहे थे आज तो वो बहुत लेट हो गई थी उसने अपना फोन देखा जो अब को क्या ऐसा कैसे हो सकता है इसमें बोना नंबर कैसे नहीं है वो मेसेज चेक करती है तो पार्त का सुबह मेसेज आया था जिसमें उसने उसे ओफिस आने से मना किया था वो मेसेज करके पार्त को शाम को मिलने के लिए बोलती है वहीं दूसरी तरफ उसे दर्शन का कॉल आत अच्छा ठीक है अब फोन रखो और अपने सामने देखो। दर्शन बोला वो सामने देखती है तो दर्शन उसके सामने था वो उसे देखकर अब फीका मुस्कुराती है। दर्शन बोलता है क्या हुआ तबियत खराब है। निधी बोली नहीं नहीं सब सब ठीक है। दर्शन बोला तुम बहुत ठकी हुई लग रही हो। नहीं तो ऐसा तो नहीं है। निधी बोली, दर्शन बोला अच्छा इस महीने शादी के लिए बहुत शुब महूर्त निकला है, सुना है, इस दिन जो लोग शादी करते है वो जन जन के लिए आपस में बंद जाते है, शादी ये बहुत जल्दी हो रहा है पार्थ, निधी ने अच्छानक से कह दिया, पा कहने का म मतलब था कि पार्थ और पीवू की शादी में भी तो टाइम है ना, निधी ने बात बदलते होए कहा, तब दर्शन बोला रहे आज मैंने पीवू से ऑफिस में बात की थी, इस बारे में वो भी पार्थ से इस बारे में बात करने वाली है, ओ अच्छा पर अभी मै शादी नहीं करना चाहती, निधी ने बोला, दर्शन बोला कम ओन ना निधी अब हमें देर नहीं करनी चाहिए, अब तुम आराम कर लो हो के और बाकी सब मुझ पर छोड़ दो, पर दर निधी कुछ बोल पाती इतने में दर्शन जा चुका था, वहीं दूसरी तरफ पीव भी पार्थ से इसी बारे में ओफिस में बात करती है, कॉलेज खतम होने के बाद आदविक प्रिया को लेने आज नहीं आता बस कार उसे पिक अप करने आई थी, आदविक बहुत इंपोटेंट मीटिंग में ओफिस में बेजी था, प्रिया सब जगह आदविक को देखती है पर आदविक उसे नहीं दिखता, हीरो कहां है वो बोडी ग्राद्स से पूछती है, प्रिया ने पूछा मैम सर ने आपको लेने के लिए भेजा है, पर वो क्यू नहीं आये वो आशु भरी आँखों में अंगारे लिए बोली जिसे देखकर गार्ड्स भी डर गए, मैं हीर करने लगे पर प्रिया टस से मज नहीं हुई, गार्ड्स ने कई बार आदविक को कॉल किया लेकिन वो मीटिंग में था तो कॉल नहीं उठा पाया, बहीं एक घंटे से प्रिया बाहर ही खड़ी थी, धूप बहुत तेज थी पर प्रिया एक जिद्दी बच्चे की तरह बस कार को घुर कर ही खड़ी हुई थी, धीरे धीरे कॉलेज खाली हो गया अब स्नेहा की क्लासेज भी खतम हो गई थी वो भी बाहर आई तो प्रिया को ऐसे देखा और गार्ड्स ने उसे सारी बात बताए, स्नेहा गुस्से में बोली यू इडियट्स इतनी बड़ी बात हो ग जी है तो उसे बरदाश्ट नहीं हुआ कि आद्विक सलोनी के साथ ही होगा और इसी वजह से उसका गुस्सा उसकी जिद बन गई थी, स्नेहा ने मामला बिगड़ता देख सीधा पार्थ को कॉल किया पार्थ ने फोन उठाया तो उसने सारी बात उसे बताई पार्थ शौक रह गया, वही बादलों के गढढ़ाने की आवाज आ रही थी, भाभी प्लीज आप चलिए पता नहीं ये बारिश कैसे होने वाली है ये मुंबई का मौसम भी, स्नेहा बोली, पर प्रिया वैसे ही खड़ी रही, वही पार्थ ने चलती मीटिंग में एक्सक्यूस के आद्विक बोला हां बोल क्या बात है जो बाद में नहीं हो सकती थी इतनी इंपोटेंट और अजेंट मीटिंग को तुने रुखवा दिया, आद्विक वो तेरी प्रिया पार्थ ने इतना बोला, आद्विक बोला क्या हुआ मेरी बच्ची को, पार्थ बोला आद्विक व वो दो घंटे से कॉलेज के बाहर ही खड़ी है तू उससे लेने नहीं आया इसलिए मुझे स्नेहा ने कॉल करके बताया। आद्विक हैरान था वो जल्द बाजी में वहां से कार लेकर निकला उसने देखा बूंदे पढ़ना शुरू हो गई है और कॉलेज तक का रास्ता ओफिस से देर घंटे का है। वो कार चलाते हुए एक गार्ड को कॉल करता है। जी जी सर गार्ड कांपता हुआ बोला। आद्विक रौबदार आवाज में बोला बच्ची की तरफ फोन करो स्पीकर पर। जी जी सर गार्ड बोला और फोन स्पीकर पर कर दिया। बच्ची आद्विक की आवाज आई त आद्विक बोला, लेकिन प्रिया जिद करते हुए बोलीन ही हीरो मैं नहीं बैठूंगी जब तक आप नहीं आओगे ना मैं नहीं हटूंगी यहां से बच्ची, आद्विक दांत पीसते हुए गुस्से में बोला, वहां खड़े सब काम्प गए पर प्रिया टस से मज नहीं हुई अब बारिश बहुत जोर की होने लगी थी प्रिया खड़ी-खड़ी काम्प रही थी आद्विक ने गुस्से में फोन कार से बाहर फेक दिया और कार की स्पीड बढ़ा दी आद्विक एक घंटे से पहले ही कॉलेज पहुँच गया था उसने देखा बाकी सब बारिश से बचने के लिए कॉलेज की अंदर की साइड में थे और प्रिया गुस्से में काम रही थी भीगने के कारण आद्विक वहां बारिश में उतरा और बहुत गुस्से से उस तरफ बढ़ने लगा उसे ऐसे देखकर सब बहुत ज़्यादा डर रहे थे आद्विक की पसनेलिटी बहुत गरावनी लग रही थी आद्विक ने प्रिया को आवाज दी पर प्रिया ने पीछे मुड कर नहीं देखा पर अपनी फ्रॉक को कसकर पकड़ लिया आद्विक अचानक उसके सामने आ गया दोनों भीग रहे थे आद्विक गुस्से से बहुत ज्यादा गुस्से से प्रिया को देख रहा था और प्रिया भी जिद्धी बच्चे की तरह जमीन पर नजर गड़ाय थी आद्विक ने बिना कुछ कहे प्रिया को गोध में उठा लिया और प्रिया ने भी उसके सीने में अपना सर छुपा लिया आद्विक ने द्राइवर से कार चालू करने के लिए कहा और प्रिया को लेकर पीछे बैठ गया उसके बाद प्रिया वैसे ही रही पर आद्विक ने उससे एक शब्द नहीं कहा फॉम हाउस पर आने के बाद आदविक प्रिया को रूम में छोड़ कर सीधा बाहर चला गया प्रिया कुछ देर बैठी रही फिर उसने चेंज किया और बाहर आई तो देखा आदविक अभी बिना शर्ट के गाडन में खड़ा था और स्वाद्स की प्रेक्टिस कर रहा था जिससे वो अपना गुस्सा शांत करने की कोशिश कर रहा था वो उसके सामने आकर खड़ी हो गई ही री रो उसने बेहत धीरे कहा पर आदविक ने नहीं उसकी तरफ देखा न कुछ रियेक्ट किया वो तलवार बाजी करता रहा hero मुझे से बात करो ना वो उसके सामने आकर बोली hero आप मुझे से बात क्यूं नहीं कर रही हो आज मैंने अच्छे से पढाई की है hero आप गुस्सा कर लो पर मुझे से बात करो पर आदविक ने फिर कोई react नहीं किया अब प्रिया की expression बदलने लगे थे उस पर बही गुस्सा और सनक हावी हो रही थी जो कॉलेज में हुई थी तो आप नहीं बात करोगे वो गुस्से से बोली पर आद्विक ने कोई रियेक्ट नहीं किया मुझसे बात करो वो गाडन पर रखी चैटेबल को गुस्से में गिराने लगी आद्विक रुक गया और उसकी तरफ देखने लगा इस बीची प्रिया गेर भी गई और उसके घुटने छिल गई और कोहनी भी पर वो जमीन को गुस्से में मारने लगी लेट कर आद्विक उसके पास जल्दी से गया उसे समझ नहीं आ रहा था कि प्रिया को क्या हुआ है वो ऐसा बेहेव क्यों कर रही है उसने प्रिया को जल्दी से उठाया बच्ची में हून कर रहा हूँ ना बात मेरी बच्ची उसने प्रिया को सीने से लगा लिया तो उसे महसूस हुआ प्रिया का तापमान भट्टी की तरह जल रहा है। उसने प्रिया को गोध में उठाया और रूम तक लेकर गया। उसने कॉल करके डॉक्टर को बुलाया। और उसके बाद वापस किसी केपी कॉल किया। ये स्टिक्टरस्ट मिसर्स भट्ट तो अब आएगा कहानी में ट्विस्ट क्यूंकि अरॉयर के दावे हुए राजों से जल्दी खुलेगा। परदा उसके घरवालों के प्रती उसका रवया और उसकी ये हालत कैसे है। वही दूसरी तरफ निधी एक रिस्ट्राउंट में बैठी थी और पार्थ उसके सामने बैठा था। देखो निधी ये सब तुम्हारा बहन है जय की चाल है ये कोई तुम चिंता मत करो। हालां की पार्थ जानता था कि जय मर चुका है पर वो अच्छे से समझ चुका है कि किसी की सोची समझी साजिश है ये। क्योंकि किसी का मकसद निधी को बुरी तरह दराना है क्योंकि वो कमजोर है। अगर ऐसा ही होता ना निधी तो वो जो भी है मुझे क्यों परेशान नहीं कर रहा बताओ क्योंकि वो अच्छे से जानता है कि मैं नहीं दरने वाला हूँ. अब तुम्हें कुछ टाइम हिम्मत से काम लेना है निधी मैं तुम्हारे साथ हूँ. निधी अच्छानक बहुत रोने लगती है उसकी लाइफ ये उसे कहां ले आई इससे बेटर तो वो अपने घर में थी. पार थाकर उसे गले लगा लेता है और निधी उसके कंधे से लगकर काफी समय तक रोती है. बस बहुत हो गया दो दिन में मैं पता लगा कर रहूंगा कि आखिर ये चक्कर क्या है वो बोला. दर्शन ने आज मुझसे शादी की बात की थी वो अपने आंसु पोंचते हुए बोली. हाँ मुझसे भी आज ओफिस में पीहू ने बात की थी. मुझे नहीं लगता मैं अभी इसके लिए रेडी हूँ मैंने पीहू से कह दिया है वैसे भी शायद इस मामले में मुझे लगता है हम सभी जल्द बाजे कर रहे हैं. तुम्हें क्या लगता है? तुम दर्शन से अभी शादी करोगी. मुझे भी तुम्हारी बात ठीकी लगती है मैं इन सब के लिए रेडी नहीं हूँ. मैं दर्शन से बात करती हूँ. वो उसकी तरफ देखकर मुकुराई. वही दूसरी तरफ. स्नेहा भी कॉलेज में अपनी कार में बैठने को थी कि उसे पीछे से आवा जाई. तुम पहले चेंज कर लो फिर चली जाना. नो थैंक्स इसकी कोई जरूरत नहीं है वो जाने लगी. कार्तिक ने इस बार उसकी कलाई पकड़ ली. एक बात कह रहा हूँ समझ नहीं आ रहा बिमार पर जाओगी तो अच्छा रहेगा. मैं जीएू या मरू तुम होते कौन हो मुझसे इस तरह बात करने वाले. और किस हक से मेरा हाथ पकड़ रखा है तुमने छोड़ो मुझे वो अपना हाथ छुड़ाते हुए बोली. ओ हक रियली कल तक तो मुझे पर हक जताती रहते थी तब और दोस्ती की था हमने भोल गई हो क्या? कैसी दोस्त मैं नहीं हूँ तुम्हारी दोस्त देखो ना मुझे तुमसे दोस्ती करनी है ना दुश्मनी तुम अपने रास्ते मैं अपने रास्ते. ऐसी भी क्या बात हो गई मैंने बस तुम्हें लड़ने से मना किया था क्यूंकि मैं नहीं चाहता था मेरी वज़े से तुम किसी मुसीबत में फस जाओ और तुम्हारे भाय तक बात पहुँचे इतनी सी बात दिमाग में नहीं गुस्ती है क्या तुम्हारे भेजे में? स्नेहा उसे घूर रही थी पर ठंड की वज़े से वो काम भी रही थी. कार्तेक उसका हाथ पकड़ कर लेकर गया और अपनी जैकेट उसे उड़ा दी. आज तुम्हारा कैफे बंद है क्या? हमम, तुम्हारे कपड़े हीटर के पास रख देता हूँ यही कहीं होगा सूख जाएंगे. तब तक तुम मेरे पहन लो मैं लाकर देता हूँ. नहीं शुक्रिया मेरी कार में एक्स्ट्रा ड्राइस होती है मैं द्राइवर अंकल से मंगवा लेती हूँ. अच्छा अब हम द दोस्ती के भी लायक नहीं हूँ. मैंने कहा ना आज से हम दोस्त है पुरानी बातों को भुला दो. उसके बाद सनेहा और कार्तिक ने थोड़ी बहुत बाते की और कड़े चेंज करके सनेहा अपने घर चली गई. वही कपूर मेंशन में, दादी यहां वहां टहल रही थी. यह लड़का अब बहुत बिगाड गया है दादी से भी मिलने नहीं आता. मुझे सुशिला प्रिया का जल्द से जल्द पता लगाना होगा वही इस आदू की जिंदगी को जिंदगी बनाएगी. मेरी बहुतो वही बनेगी हां. प्रिया को डॉक्टर ने चेक किया और मेडिसन उसे दे दी वही दूसरी तरफ साइकेट्रस्ट मिसर्स भट भी आ चुकी थी. और आद्विक ने उन्हें शुरू से लेकर अब तक की पूरी बात बताए. प्रिया के बेहेव के बारे में भी बताया डॉक्टर ने प्रिया के होश में आने का वेट किया और प्रिया की लाइफ के बारे में जाना जिसके बाद उन्होंने प्रिया के कुछ टेस्ट भी करवाए और आद्विक को दो दिन बाद सब बताने की बात कही. वहीं दूसरी तरफ. अब प्रिया रूम में अकेली बैठी थी और आद्विक इसके पास खाना लेकर गया बच्च से उसे खिलाने लगा. वहीं दूसरी तरफ. कपूर मेंशन में इस लड़की को कही भी धूंडो और जहां भी मिले मुझ तक ले आऊए ही मेरे आदू की दुलहन बनेंगी हाँ. दादी टेरा मुस्कुरा कर कुछ आद्मियों को पैसे देते हुए बोली. वो आद्मी जी मा जी हम जल्द से जल्द पता लगाने की कोशिश करेंगे. वहीं दूसरी तरफ. पार्थ ने निधी को फोन करके अरजेंटली एक जगा बुलाया निधी को समझ नहीं आ रहा था कि पार्थ ने ऐसे हडबढाहट में उसे क्यू बुलाया है. निधी जल्दी से ओफिस से निक क्या रहा है. वो पार्थ को आवाज लगाई है पर पार्थ नहीं आता उसके सामने वो उसे कॉल लगाती है पर उसका भी कोई जवाब नहीं आता. वो मुल कर जाने को थी कि वो किसी से टकरा जाती है वो सर उठाकर सामने देखती है तो सामने और कोई नहीं पार्थ था. प इसलिए क्योंकि आज मेरी शादी है निधी उसने बिना एक्स्प्रेशन के कहा क्या कहा तो महारी शादी किस से और यहां मुझे पी हूँ तो देख नहीं रही है मेरी शादी तुम से है निधी जाओ अंदर जाकर चेंज कर लोस ने बिलकुल शांती से कहा तुम पागल हो गए हो क्या मैं मैं तुम से शादी क्यों करूगी मैं तो दर्शन से शादी करने वाली हूँ और तुम ही हो क्या गया है अचानक तुम से जो कह रहा हूँ तुम करोगी वो गुस्से में बोला बिल्कुल भी नहीं मैं ऐसा नहीं करने वाली हूँ कैसा तुम कह रहे हो समझ में आई बात गुस्से से रहते हुए वो वहां से जाने लगी पार्थ ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसकी तरफ एक थाली की जिसमें सारा समान था दुलहन का उसी थाल में मंगल सूत्र और सिंदूर भी था जाओ जाकर ये दुलहन के कपड़े पहन लो सिंदूर और मंगल सूत्र भी पहन लेना क्या उसने हिरानी से कहा जितना कहा है उतना करो और अगर तुमने ऐसा नहीं किया ना निधी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा तुम जानती हो मेरी पहुंच कहा तक है और तुम्हारी फैमिली बिलकुल अकेली है मैं जानता हूँ तुम उन्हें बीच में लाना नहीं च मुझे थपड मारा था उसी वक्त तुम मेरी दुश्मन बन चुकी थी समझ गई ना, अब बहुत हुआ जाओ जितना कहा है उतना करो, उसकी बाते सुनकर वो हिरान रह गई, तुम ऐसा कर भी कैसे सकते हो, वही स्नेहा अपने रूम में बैठी थी और फोन चला रही थी जब उसे कार्तिक का कॉल आया, हीलो कार्तिक का क्या बात है, आज मैंने अपने दूसरे कैफे का इनॉग्रेशन रखा है, तुम ही भी आना है ठीक है, वाव ये तो बहुत अच्छी बात है, मैं पक्का आऊंगी, उसके बाद स्नेहा एक साड़ी पहन कर तयार हो जाती है, जाने कार्तिक मुस्कुरा कर इतना क्या तयार होकर आई हो, अब कैफे की जगा लोग तुम्हें देखेंगे तो स्नेहा मूँ बना लेती है, क्या मैं अच्छी नहीं लग रही हूँ जो तुम ऐसे बोल रही हो, नहीं ऐसी बात नहीं है, तुम साड़ी में बहुत खुबसूरत ल लग रहा था स्नेहा ने बहुत सारी फोटो जली उसने कार्तिक के साथ भी बहुत सी पिक्स ली, दोनों शाम तक साथ ही रही, वहीं निधी मौका देखकर वहां से भाग गई थी पर पार्थ ने उसे पकड़ लिया था निधी रो रही थी पर पार्थ को कोई फर्क नहीं प बात नहीं मानी तो मैं वो भी बन जाओंगा, वहीं दर्शन भी बार बार निधी को कॉल कर रहा था पर कोई जवाब नहीं आ रहा था निधी कहीं भी नहीं थी उसने है जगह पता किया, उसने उसकी लोकेशन पता करवाए और वो सुनसान जगह जो जंगल के पास का एरिय है देखकर शौक हो गया उसने अपनी कार निकाली और वहां की तरफ बढ़ गया वही फॉमहा उसमें आद्विक प्रिया के बाल सहला रहा था और प्रिया भी लेटी हुई थि क्या हुआ है मेरी बच्ची को हां बच्ची मैं कभी-कभी बिजी रहता हूं काम तो करना ही है ना पर प्रिया ने बस हां में सर हिलाया वो सुबह से ही उदास सी बैठी थी कोई बात भी नहीं कर रही थी हीरो मुझे नहीं पता मुझे क्या हो गया था सच में बस मुझे बहुत गुस्सा आ रहा थो मैंने जाम्भुज कर नहीं किया वो लगभग रोने वाली आवाज में बोली कोई बात नहीं बच्ची में हूं ना तुम्हारे साथ मैं जानता हूं तो मेक अच्छी बच्ची हो और मेरी बात भी मानती हो हीरो क्या अब हम घूमने नहीं जाएंगे अपने बोला थापरों में सागे नहीं करूंगी कुछ भी सची घूमने जाए वो वाली जगा जो मैंने बनाए थी मैंने और भी बहुत सारी पेंटिंग्जा बनाए थी आज पर सब भीग गई वो नीचे मूह करके बोली किसने कहा सब भीग गई सारी नहीं भीगी मैंने निकाल ली थी तुम्हारे बैग से क्या सच में हीरो हाँ पर बच्ची तुम सिर्फ मेरी पेंटिंग जही मत बनाया करो और भी बनाया करो मुझे आपकी बनानी पसंद है हीरो वो स्माइल करके बोली अच्छा तैयार हो जाओ बाहर चर रहे हैं हम प्रिया खुश हो गई और खुश होकर उसने आदविक के गाल को चूम लिया और आदविक ने भी उसे अपनी गोद में खीच लिया आखिर वो जानती भी नहीं कि वो आदविक की वाइफ है आदविक ने एक एक करके उसकी आँखों को चूमा और उसके गाल को और धीरे से उसके हुंठों की तरफ बढ़ने लगा प्रिया की भी आँखे बंद होती गई जैसे जैसे आदविक उसके नजदी गा रहा था आदविक ने एक बार प्रिया का चेहरा देखा और उसके माथे से माथा जोड लिया तुम कभी नहीं जान पाओगी मेरे लिए कितनी खास हो मेरे लिए क्या हो तुम मैं क्या हूँ प्रिया ने मासूम सा सवाल पूछा पर आदविक ने मुस्कुरा कर उसको तयार होकर आने को बोला आदविक बाहर वेट करने लगा और प्रिया तयार होकर आ गई उसने एक प्यारी सी लॉंग फ्रॉक पहनी हुई थी आदविक उसे लेकर एक जगर गया जहां पर चांद था और एक ब्रिज था बच्ची तुम अंदर जाओ और मैं अभी आता हूँ आदविक साइड ने जाकर किसी को कॉल करता है और इस वक्त को प्रिया का आदविक नहीं वही आदविक बिजनेसमेन लग रहा था जो शहर भर में फेमस है ये डीर तो मेरी है जो मैं लेही लूंगा और रही बातो साहू जाकी तो उसे सड़क पर लाकर नहीं छोड़ा तो मेरा नाम भी आदविक का पूर नहीं छोटा सा भूत वही प्रिया जो अंदर जा चुकी थी वो गोल गोल घूम रही थी वाव कितना खुबसूरत है सच में हीरो कितने अच्छे है ये जगा कितनी प्यारी है दो बेटर आपस में बात कर रहे थे भाई देखा क्या फिगा है भाई मुझे तो बच्ची लग रही है हरकते नहीं देख रहा अरे बच्ची में ही तो मज़ा है यार ये इसकी फ्रॉक थोड़ी और उची होती तो आज दिन बन जाता एठ हर की साले दो बच्चों का बाप हो गया अभे तक हरा ही है अभे इसने तो मूड बना दिया अब घर जाकर बीवी पर भडास निकालूंगा अभे बीवी में कहां वो बात जो इसमें होगी दूसरा वाला आदमी अपनी गंदी नजरों से प्रिया को घूरता हुआ बोला वैसे भी तेरी बीवी ने तो तुझे घर से निकाल दिया है क्यों हो गंदी हसी हस कर बोला अबे तू क्या हुआ जब अबरदस्ती गुस जाओंगा आज तो खुझली मिटाओंगा ही ये तो मायने नहीं वाली कोई नहीं इसको इमेजन इससे पहले वो कुछ बोलता उन दोनों की आवाज अचानक बंध हो गई थी और कुछी देर में वो एक कार में कही ले जाये जा रहे थे उनके हाथ पैर बांध थे और मुँँ पर पट्टी बंधी थी अब ये किस ने किया तो सभी जानते है और इनका क्या होगा ये भी बताऊंगी पर बाद में आद्विक प्रिया के पास आता है हीरो कितनी देर हो गई आपको ये देखो तुम्हारे लिए वो एक होट का पेंडेंट उसे पहना देता है बाब ये लेने गए थे आप मेरे लिए ये तो बहुत ही ज़्यादा सुन्दर है तुम्हे अच्छा लगा बहुत ज्यादा पर मैं तो आपके लिए कोई गिफ्ट नहीं के पाई मैं कर दूंगी ओके आद्विक ने प्रिया को गले से लगा लिया और प्रिया ने भी पर इस वक्त आद्विक के अंदर एक आग लगी हुई थी जिसके वो हर इंसान भस्म होगा जो प्रिया के बारे में कुछ भी गलत सोचेगा आद्विक एक्स्प्रेस करने में नहीं सीधा एक्षन करने के यकीन करता है वहीं दूसरी तरफ जब दर्शन उस जगा पहुँचा तब वो देखता है कि पार्थ और निधी ब्राइड और ग्रूम की द्रास पहन कर खड़े है और निधी के गले में मंगल सूत्र और मांग में सिंदूर है और दोनों के गले में बर्माला पड़ी है दर्शन वहां पहुँचकर शौक्ष हो जाता है उसे देखकर पार्थ को कुछ खास फर्क नहीं पड़ता है पर निधी को ऐसा लग रहा था कि उसने दर्शन के साथ कितना बड़ा धोका किया है जबकि उसने कुछ किया नहीं था ये ये सब क्या है निधी वो उसकी माला गुस्से में उसके गले से खीच कर नीचे फैकते हुए गुस्से में चिल्ला कर बोला पार्थ अचानक निधी के सामने आ गया पहली बात मेरी वाइफ से कोई उची आवाज में बात करे में बिल्कुल बरदाश्ट नहीं करूंगा और वो तुम्हें किसी सवाल का जवाब देना जरूरी नहीं समझती है हम दोनों को क्वालिटी टाइम दो और चले जाओ यहां से तुम्हें मैं अपने भाई जैसा समझता था और तुमने मेरे साथ ये किया वो पार्थ का कॉला पकड़ कर बोला तुम अभी छोटे होगा सच में तुम्हें इतनी सी भी अकल होती ना तो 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 क्या खेर कुछ नहीं तुमसे मैं बाद में ही बात करूँगा अभी मुझे और निधी को कुछ टाइम दो और हटो यहां से आदविक और प्रिया ने वहां बहुत मस्ती की आदविक तो बस प्रिया के खुशी से खिलते हुए चेहरे को देख रहा था और हमारी प्रिया आदविक को परेशान कर रही थी प्रिया बहुत ठक गई थी तो आद्विक ने उसे गोद में उठा लिया और वो कार में ही सो गई थी आद्विक ने उसका सर अपने कंधे पर रखा और लाक्टॉप लेकर बैठ गया कुछ देर बाद आद्विक घर पहुचा और प्रिया को अच्छे से बैड पर लेटा देने के बाद उसने उसे ब्लेंकेट से कवा कर दिया और उसके माथे को चूम कर वहां से चला गया उसकी आखें गुस्से से लाल थी और चेहरे पर एक तूफान आने से पहले की खामूशी वो उस जगह पहुचा जहां पर वो उन बेटर्स को बंधवा कर रखवाया था उसका औरा बहुत खतरनाक था और वो दोनों बेटर्स थर थर काम प्रहे थे उसे देखकर आद्विक पंजों के बल उनके पास बैठते हुए उनके चेहरे का टेप निकाल देता है और एक बैल्ट जिस पर कांटे ही कांटे जैसे नुकीली कील हो निकल रही थी उससे अपने हाथों में लपेट कर हाँ तो कोई कुछ कह रहा था उसके बारे मैं वो जाता है कौन है मेरी बीवी है ये सुनकर तो वो दोनों डर से सिकोर गए तेरा इस धर्ती पर रहने का कोई फायदा नहीं तुम समाज में रहेगा तो लड़कियों पर नजर डालोगे किसी का फायदा उठा लोगे अपने बच्चों को मारोगे पीटोगे अपनी पत्नी को नोचोगे आज मैं तुझे ऐसी जगा भेजूंगा जहां से जाने के बाद तू जिन्दा तो रहेगा पर अपनी मौत की पल पल दुआ मांगेगा वो दोनों की तरफ देख कर बोला और अगले ही पल उसने उस ब्याट से उन्हें मारना शुरू किया एक दो तीन चार दस पचास सो फट चुका था और उनका खून बह रहा था दोनों चिल्ला चिल्ला कर ठक चुके थे और खून बहने की वजह से बेहोश भी हो गये थे लेकिन आद्विक नहीं रुका था मेरी बीवी को इमेजन करेगा तू इन आखों से देख रहा था न अभी नोच के अलग कर दूंगा तेरे शरीर से अपनी बीवी का बलातकार करेगा न अब कुछ करने लायक नहीं छोडूंगा वो एक दानव लग रहा था मेरी बीवी को मेरी बच्ची को मेरी जान है वो फूलों से भी ज़्यादा कोमर रखता हूँ उसे तू उसके बारे में वो तब तक उन्हें मारता रहा जब तक ब्याजपूरी तरह से फट नहीं गई जाओ इन्हें सरकारी हॉस्पिटल के बाहर फेक दो जो की अब किसी लायक नहीं बचे थे और इनकी फैमिली को पैसे दे दो और बच्चों का एड्मिशन करवा दी ये कहकर वो वहां से चला गया वो वहां से सीधा फॉमहा उस पहुचा और उसने शावल लिया प्रिया एक छोटी सी परी की तरह लग रही थी सोती हुई आदविक कुछ देर उसे देखता रहा मेरे लिए तुम ही हकीकत हो मेर्य अगर कभी मैंने आदविक कपूर ने कोई खवाब भी देखा है न वो भी तुम हो बच्ची तुम मेरी हमसफर हो और मैं हमेशा तुम्हारा हमकर्म बनकर तुम्हारे साथ रहूंगा बच्ची हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा वो उसके गाल सहला कर बोला उसने मोबाइल चेक किया जिसमें डॉक्टर ने उसे कल रिपोर्ट्स मायने की बात कही थी उसने एक सांस भरी और प्रिया के बालों को सहलाने लगा जिससे सोती हुई प्रिया और कमफर्टेबल हो गई और नींद में ही उसके करीब आकर सो गई पर आद्विक की आँखों में नींद नहीं कल का इंतजार था वहीं दूसरी तरफ पार्थ निधी को अपने साथ ले गया उसने निधी का हाथ कसकर पकड़ा हुआ था जैसे वो किसी गहरी सोच में था वहीं पीवू के फ्लेट पर उसे दर्शन का मैसे जाता है कि पार्थ और निधी ने शादी कर ली है उसे अपनी आँखों पर यकीन नहीं होता उसकी आँखे भराती है वो कमरे में जाकर चीजों को इधर उधर फैकने लगती है हाँ वो बहुत दुख में है बहुत तूटी हुई ना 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 पीवू वैसी नहीं है वो अचानक हसने लगी पार्थ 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 तो तुम्हें मेरी सच्चाई पता चली गई और अब तुम उस निधी को बचाने के लिए उससे शादी भी कर लिए नहीं पार्थ तुम ऐसा कैसे कर सकते हो तुम तुम तो मेरे थे नाए देखो मेरी उंगली इसमें तुम्हारी पहनाई हुई रिंग है तुम मेरे हो सिर्फ मेरे और तुम्हारे लिए न मैं किसी भी हद तक जा सकती हूँ किसी भी हद तक तुम जानते हो मैं पहली नजर से तुमसे कितना प्यार करती हूँ पहली नजर से तुम्हें पाना मेरी चाहत है लेकिन तुमने मुझसे शादी की बात होने के बावजुद दो घड़ी बैठ कर मुझसे कभी बात नहीं की क्यू पार्था क्या मैं इतनी बुरी थे क्या क्या मैं खूमसूरत नहीं थी बच्पन से मेरे साथ ऐसा ही होता आया है वो आंसू पोंचने लगी लेकिन अब नहीं पार्थ अब बिल्कुल नहीं जो मेरा है ना वो मुझे मिलकर रहेगा या मैं छीन लूँगी फिर वो अपने रूम में जाकर एक ब्रॉक खोल कर उसमें से एक तस्वीर निकालती है मम्मा देखो ना एक क्या क्या पार्थ ने ये गलत था ना वो आंसू पोंचते हुए बोलियरे नहीं मम्मा मैं नहीं रो रही हूँ मैं क्यों रोऊंगी आप छिन्ता मत करो आपकी बेटी ना सब ठीक कर देगी इस निधी को ना मैं रास्ते से ही हटा दूँगी मैं मैं उसे दर्ब नहीं दूँगी मम्मा सच्छी वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त है पर वो हमेशा मेरे और पार्थ के बीच में आ जाती है उसे कितना दराया मैंने उसके दिमाग से इतना खेला कि वो पागल हो जाए जैसे मैं उसकी वज़े से तिल-तिल मारती हूँ वो भी मरे पर नहीं इसमें भी वो पार्थ को बीच में ले आई वो अलमीरा से एक लाल चुन्नी निकाल कर उड़ती है और मेरे के पास जाकर खुद को संकी की तरह मेरे में चू कर देखते हुए थेंक्यू ममा पर आपसे ज्यादा सुन्दर नहीं लग रही हूँ अगले दिन प्रिया की रिपोर्ट आ चुकी थें और आद्विक डॉक्टर से मिलने गया था और प्रिया इस वक्त सो रही थी क्योंकि अभी सुबह के 6 बज रहे थे पर आद्विक को जल्द से जल्द प्रिया के बारे में पता करना था वो पूरी रात सो भी नहीं पाया था आद्विक खुद डॉक्टर से मिलने जाता है आए मिस्टर कपूर आद्विक एक गहरी सांस करा कर बैठ जाता है और डॉक्टर आद्विक को प्रिया की रिपोर्ट पास करती है आद्विक रिपोर्ट्स पढ़ता है तो एक शब्द जोर से कहता है ओड ये क्या होता है Obsessive Disorder अब मैं आपको उस दिन की बात बताती हूँ जिस दिन मैं प्रिया को चेक करने के लिए पहुँची थी एक तो आपने वो रूम ध्यान से देखा हर जगा आपकी पेंटिंग जथी वैसे तो ये एक आम बात है अक्सर अपने प्यार करने वालों की तस्वीरे और पेंटिंग ज़ा हम बनाया ही करते हैं पर आपने उन पेंटिंग जपर गौर कीजिए तो हर पेंटिंग एक स्टोरी की तरह है ये देखिए, डॉक्टर प्रिया की ही एक पेंटिंग जो आद्विक की थी उसे दिखाती है जिसमें सिर्फ आद्विक था पर प्रिया नहीं आद्विक को उसमें कुछ अलग नहीं दिखा पर डॉक्टर ने जब पेंटिंग में वाद्विक के संगलासस पर ध्यान देने को क पहा आद्विक हैरान रह गया क्योंकि प्रिया भी दिखाए दे रही थी जो आद्विक की पेंटिंग में इस तरह छुपा कर बनी थी कि एक नजर में कोई नहीं पहचान पाए आद्विक डॉक्टर को असमंजस में देखने लगा। तक की उससे खाने के बारे में भी पूछलो तो वो आपकी बात करती है। ये आम भी हो सकता है किसी से बहुत ज़्यादा प्यार करना पर प्रिया के केस में ये कुछ अलग है। उसके बचपन से अब तक मैंने उसकी सारी बाते उससे पूछी उसका हर काम बिगारना किसी का उ कोई दोस्त ना होना और धीरे धीरे वो अपनी सिस्टर पर डिपेंड रहने लगी यही सब धीरे धीरे उसके मन के अंदर एक दूसरी प्रिया की रचना करता रहा जो प्यार के पार्टना इन सब की भूनकी थी पर कभी ऐसा हुआ नहीं और वो परसनल्टी उसके अंदर दब ही सोचने लगी और उसने अपनी दुनिया आपमें ही बिल्ड कर ली है कल जो उसने किया वो उसकी इच्छाओं की वजए से है जो उसने इमेजन किया हुआ है वो हमेशा आपका साथ चाहती है और जब ऐसा नहीं होता तो वो अब वापस नॉमल प्रिया नहीं बन सक्ती पहले तो आपको उन सपनों की दुनिया से उसे सच्छाई में इस दुनिया में लाना होगा। प्रिया की पसनेलिटी कुछ यू बन गई है कि वो एसकेप होकर जीने लगी है उन्हीं वहां से खीच कर असली दुनिया में लाना है उनसे प्यार से डील करिया अब आप भी जानते हैं प्रिया के मन को उसकी जगह खुद को रख कर देखिये उसे समझने की कोशिश कीजिये स साथ ही साथ उनका बच्पना आप जानते ही हैं आप इस बात का फायदा उठाकर भी उनसे डील करने कोशिश कीजिये देखिये बस उन्हें प्यार और केर की ही नहीं पर इसके साथ साथ नॉमल होने की भी जरूरत है किस वक्त क्या फैसला लेना है ये आप पर ही डिपेंट करेगा इसके साथ साथ कुछ दबायां भी आपको लिख कर दे रही हूं आप टाइम टू टाइम उन्हें देते रहेगा उनके खान पान का ख्याल रख्याहत का भी ध्यान राखिए एक और बात आप उनकी फैमिली को एक बार कंसल्ट जरूर कीजिएगा क्योंकि उन्होंने प्रिया के साथ जो बिहेव किया उसकी वजह से ही प्रिया को इतना एफेक्ट हुआ है आद्विक जो कब से चुप चाप लाल आंखे लिए बैठा था उसकी मुठिया कस गई उसने और भी कई बाते दॉक्टर से डिसकस की और बहां से चला गया उसने गाड़ी प्रिया के घर की तरफ बढ़ाली जहां एक और जटका उसका वेट कर रहा था वहीं दूसरी ओर पार्थ निधी को अपने साथ कार में बैठा कर ले जा चुका था निधी पूरे रास्ते उसे गुस्से से घूर रही थी कार पार्थ के घर के बाहर रुकी और उसने निधी के लिए दर पढ़ का जो तुमने मुझे मारा था तुम्हें टॉर्चर करूंगा कुछ दिन और इतने दिन जो कुछ हुआ न तुम्हारे साथ वो सब मैंने किया पार्थ ने जूट कहा क्या निधी की आँखें गुस्से और आंसों से भर गई उसने उसे थपढ़ मारने के लिए हाथ पकड़ लिया एक और गलती नहीं निधी बरदाश्ट नहीं करूंगा चलो यहां से अंदर चलो वो उसे अंदर ले जाते हुए बोला निधी का हाथ पकड़ वो उसे अंदर ले गया और एक रूम में छोड़कर बाहर से लौक लगा दिया निधी दरवाजा खट-खट आन और नाश्ता कर रहे थे आदविक गुस्से से वहां घुस गया और एक लाध टेबल पर मारी जिससे वो दोनों हिरानी से खड़े हो गए प्रिया की मम्मी गुस्से से ये क्या बद्तमीजी है बड़े आदमी होगे अपने घर पर ये हमारा घर है पहले ही हमसे हमारी बेटि उसे दोनों को घूर कर बोला हमें तुम्हें कुछ बताने की जरूरत नहीं है कि हम अपनी बच्ची से कितना प्यार करते हैं मा बाप है उसके प्रिया के पापा बोले ओ सच में आदविक जोर जोर से हंसने लगा कोई अपने दुश्मन के साथ भी ऐसा सलूक नहीं करता जै उस मासूम पर आपको दया नहीं आई मा बाप के नाम पर कलंख है आप दोनों हम उसके मा बाप नहीं है चानक से प्रिया के पापा बोल पड़े प्रिया की मा रोते हुए हैरानी से उन्हें देखने लगी नहीं आज मुझे कहने दो वो प्रिया की मा की तरफ देखकर बोले प्रिया मेरी बहन की बच्ची है मेरी बहन उसका नाम सुप्रिया था कहने को वो मेरी छोटी बहन थी पर मैंने उसे अपनी बेटी की तरह पाला था मैं भी उसे अपनी नंद नहीं अपनी बहन की तरह प्यार करती थी प्रिया की मा बोली वो बहुत जिद्दी थी हमारे लाड प्यार ने शायद उसे ऐसा बना दिया था पर उतने ही मासूम और साफ दिल की कभी-कभी हमें चिंता रहती थी उसकी की आज के जमाने में कोई भी उस बिचारी का फायदा न उठा ले और ऐसा ही हुआ एक लड़का उससे उसे प्यार हो गया उसकी कच्छी उम्रती उपसे वो लड़का वो भी कोई आवारा था लेकिन सुप्रिया वो मानने को तैयार ही नहीं थी हमने उसे बहुत समझाया पर उसकी जिद उसकी जिद के आगे हमें मजबूर होना पड़ा वो खुद को नुकसान पहुचाने लगी थी वो प्यार में पागल सी ही हो गई थी उससे उस लड़के के सिवाए और कुछ सूझता ही नहीं था हमने उसकी शादी उस लड़के से करवा दीवरना वो खुद को जान से मार लेती हम यही से उसकी देखभाल करते रहे उसे पैसे भी भेजते रहते की सुप्रिया को कोई तकलीफ न हो पर जब उस घटिया इंसान का सुप्रिया से मन भर गया तब उसने सुप्रिया को एक कोने मिफिक दिया सुप्रिया फिर भी उसके साथ रहती रही हमें उसने कुछ नहीं बताया वो आदमी सुप्रिया की आँखों के सामने दूसरी बीवी ले आया उसके साथ रहने लगा पर सुप्रिया फिर भी चुपचाप वहाँ नौकर बनकर रहने लगी एक बार जब कई दिनों तक उसका फोन या कोई खाबर नहीं आती तो मैं खुद उससे मिलने गया जहां सुप्रिया को मैंने बाहर के स्टो हाउस में देखा अंदर जाकर देखा तो मैं हैरान रह गया वहाँ एक चटाई पानी का जग और दूसरा समान थाना जाने मेरी बच्ची कितने समय से वहाँ मर मर के जी रही थी, मैं उसे ले जाने लगा पर वो नहीं मानी फिर भी उसे जबरदस्ती में वहाँ से ले आया उसके बाद से ही सुप्रिया शांत रहने लगी वो दरवाजे पर बैठ कर अपने पती का इंतजार किया करती थी मैंने डॉक्टर को कंसल्ट किया तो पता लगा उसे एक तरह की बीमारी है अबसेसिव डिप्रेशन वो खुद को भूल चुकी है उसका जुनून इतना बढ़ चुका था कि वो दिन बर दिन पागल होती जा रही थी कुछ वक्त बाद ही हमें पता चला वो माव बनने वाली है तब निधी दो साल की थी सुप्रिया को अपना कोई ख्याल न रहता पर धीरे धीरे हम उसका ध्यान उसके बच्चे की तरफ डालने लगे जिससे वो कुछ हद तक नौमल होती रही अब वो काफी हद तक ठीक हो गई थी उसका नौवा महीना चल रहा था हम बहुत खुश थे सब अपनी छोटी सी दुनिया में पर वो वो फिरा गया जब सुप्रिया ने उसे देखा तो हमने सोचा भी नहीं था कि वो अपने बच्चे के लिए इतनी मजबूत बन जाएगी उसने गुस्से में उसे वहां से जाने के लिए कहा पर वो नहीं माना वो उसके सामने गिरगिराने लगा मिन्नत करने लगा वो वापस उसे अपने जाल में फसाना चाहता था वो बच्चे को अपने साथ ले जाने की बात करने लगा जिससे सुप्रिया बहुत डर गई वो गुस्से से भर गई उसने आसपास देखकर चाकू उठा लिया हम उसे संभालने की कोशिश करने लगे पर वो मान ही नहीं रही थी वो चाकू लेकर उसकी तरफ बढ़ी पर उसके नजदीक जाते ही वो उसे चोट नहीं पहुचा पाए और फूट फुट कर रोने लगी तभी उसका लेबर पेन भी शुरू हो गया हम उसे हॉस्पिटल ले गए और उसके पती को मैंने पुलिस के हवाले करवा दिया उसने एक प्यारी बच्ची को जन दिया जो बिलकुल उसी के जैसी दिखती थी इसलिए हमने प्यार से उसका नाम रखा प्रिया उसने कुछ देर प्रिया को प्यार से देखा और उसके बाद उसकी हालत बिगड़ती चली गई उसने हमें अपने पास बुलाया और कहा भावी भाई मुझे मा माफ का कर दीजिये मा मैं आपकी खूखुशियों की गुनहगार हूँ शशायद आपके प्यार की का कदर नना करने की की ससजा मुझे मिली है मेरी बेटी को का कभी पर प्यार मत का करना हूँ उसे कभी इतना लाडमा मत करना उसे खुर सब करते करते रहने देना उस उसके सामने चूचुनाटिया खा खढ़ी कर करना उसे की किसी से प्यार नहो मा मेरी तातरह बना वोखा खुद को खोगेगी ये मेरी आ आखिरी इच्छा है उसके बाद उसकी आखें हमेशा के लिए बंद हो गई इन हाथों से जिससे मैंने बच्पन में उसे जुलाया था उसकी चिता को अगनी दी मैंने प्रिया के पापा रोते हुए बोले बस यही वज़े थी कि हमें ये सब करना पड़ा उसकी मा रोते हुए बोली हम बुरे हैं बहुत बुरे आदविक की आँखी भी भर गई थी क्योंकि उसे समझा चुका था कि प्रिया का केस जितना देख रहा था उससे भी ज्यादा कॉम्प्लिकेट्स है अगर उसमें अपने मा जैसे ट्रेट्स आ गए तो वो सारी हदे पार भी कर सकती है जैसे सु प्रिया जी ने कर दी थी आदविक ने इतना ही कहा आपने जो किया प्रिया के साथ वो गलत था आई बिना रुके वो वहां से चला गया और प्रिया की मा जमीन पर बैठ गई किया किसी मरे हुए व्यक्ति को दी गई कसम किसी मासूम से उसका बच्पन खुशिया यहां तक कि उसका अस्तित्व से था वो रूम में पहुचा तो प्रिया शायद अभी अभी ही उठी थी और उसे ही धूंध रही थी वो आंख मसलती हुई हिरो आप कहां गये थे जानते हो कितना धूंधा मैंने आपको बहुत धूंधा था और वो आदविक के गले लग गई किसी छोटे बच्चे की तरह आ क्या हुआ हीरो किसी ने आपको डांटा है क्या आप रो क्यूं रही हो मुझे बताओ मैं उसे छोडूंगी नहीं प्रिया बहुत गुस्से में बोली आदविक ने उसके होंठों पर उंगली रख दी शश शश पर हीरो आप रो नहीं ना मुझे भी रोना आता है वो भरी आ वो बहुत प्यार से उसके होंठों को चूम रहा था जैसे वो कोई कागस की गुडिया है और थोड़ा सा भी जोर उसे चोट पहुँचा देगा वहीं प्रिया के हाथ आदविक की शर्ट पर कस गए थे और उसकी आँखे बंग थी कुछ वक्त बाद आदविक ने उसे कर पकड़ लेता है पर आदविक को वो सब याद आने लगा जो डॉक्टर ने बताया और सुप्रिया प्रिया की मां कैसे प्यार के चलते वो सब कुछ भूल बैठी और खुद को बरबाद कर दिया वो प्रिया से अलग हुआ और एक सांस लेकर जाओ बच्ची कॉलेज के ल हीरो डॉक्टर ने मना किया है और आज रास्ट करने के लिए भी बोला था अच्छा कोई बहाना नहीं चलो जाओ पर हीरो अब तो हम बहुत लेट हो गए है कोई फायदा भी नहीं है ना मैं बात कर लूंगा कॉलेज में लीज मेरे हीरो आप तो सबसे अच्छे हो फिर वो खांसकर मेरी तबियत कुछ ठीक नहीं है हीरो मुझे सोना चाहिए फिर दवाई खाऊंगी आदविक उसके बाल सहलाते हुए ठीक है मैं ओफिस जा रहा हूँ तुम यहीं रुको और नाश्ता कर लो तब तक मैं तैयार हो जाता हूँ ये केह कर वो जाने लगा तो प्रिया प्रिया ने उसका हाथ पकड़ लिया हीरो यहीं से काम कर लो ना प्लीज ओफिस तो आप नहीं जाते हो देखो बच्छी मुझे ओफिस अब से जाना होगा वहां मेरे बिना कोई काम नहीं करता और अगर ऐसे ही चलता रहा न तो तुम्हारे हीरो का बहुत नाम खराब होग क्या तुम ऐसा चाहती हो प्रिया नमे सर हिलाती है प्रिया ने नाश्ता किया और आद्विक ने उसे दवाई खिला दी और वो तयार होकर जाने लगा प्रिया उसे बाई कर रही थी आद्विक कार में बैठ गया और कार स्टॉट की तो उसने रिय मिरसे देखा प्रिया रो पाएगी। आदविक बार-बार खुद को समझा रहा था। उसने आखें बंद की और कार स्टॉट की। प्रिया आदविक की कार जाते ही वही बैठ कर रोने लगी। ही हीरो चचले गए। वही कुछ देर में ही आदविक की कार फाम हाउस के पास रुकी और आदविक उसमें स उतर कर प्रिया के पास प्रिया के गले लग गया तो प्रिया और जोर से रोने लगी। वही कारतेक और स्नेहा को अच्छी दोस्ती हो गई थी। अब दोनों साथ में टाइम भी स्पेंट करने लगे थे। आज कारतेक का बर्थडे था और स्नेहा उसी लिए एक सरप्रायस स भी फोन किया है तुम भी आजाओ कार्तिक अवो चिल्लाई और फोन कात दिया कार्तिक बहुत डर गया और बिना सोचे समझे बताई हुई जगा पर चला गया उसने जैसे ही वहां कदम रखा स्नेहा वहां मुस्कुरा कर खड़ी थी सब सजा हुआ था और केक था बीचों तो कार्तिक गुस्से में उसकी तरफ बढ़कर उसे वॉल से लगा देता है तुम दो साल की बच्ची हो क्यामजा कैसे होने चाहिए जो हजम हो सके समझी पता है कितना डर गया था मैं तुम ही खो देने का ख्याल आ रहा था का कार्तिक वो अपना हाथ छुडाते हुए बोल यह कहकर वो जाने लगी तो कार्तिक ने वापस से उसका हाथ पकड़कर उसे वॉल से लगा दिया मुझे प्यार हो गया है तुम से स्नेहा आई रिली नीड यू तुम मजाक कर रही हो ना स्नेहा उसका हाथ हटाते हुए बोली नो आई लब यू कार्तिक फिर से इसी सीरियस टोन में बोला अच्छा तो लाइक फ्रेंज यू लब मी ऐसे फ्रांड राइट नहीं क्या सुनना चाहती हो सुनो आई लब यू लाइके पार्टनम आये वुमेन बताओ और क्या सुनना चाहती हो स्नेहा उसकी आँखों में देखते हुए बस यही सुना चाहती थी बस यही आई लब यू चू कार्तिक वो उसके गले लग गई दोनों अपने सच्छे प्यार का इजहार कर चुके थे पर बहुत बड़ा तूफान इनकी भी लाइफ में आने वाला था कुछ ही देर में दर्शन पार्थ के साथ था जो बेहत गुस्से में उसे घूर रहा था भी पार्थ की जगा कोई और होता तो दर्शन उसका बुरा हाल कर चुका होता पर पार्थ को वो आदविक की तरही अपना भाई मानता था पार्थ दर्शन मैंने हमेशा तुम्हें अपना भाई ही समझा है और ये जो हुआ इसके पीछे एक बड़ी वजह है जो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ दर्शन हेरान होते हुए ऐसी कौन सी वजह आ गई कि आपको निधी से शादी करनी पड़ गई मैं भी जानना चाहता हूँ पार्थ मैंने निधी से शादी नहीं की है ये बस एक नाटक है दर्शन बिलकुल हैरान रह गया क्या पर क्यूं पार्थ ध्यान से सुनो और याद करने की कोशिश करो तुम जब 18 साल के थे तुम्हारे 18 बर्थडे पर तुमने आद्विक से कार के लिए रिक्वेस्ट की थी तब हमने तुमें बहुत समझाया था पर तुम नहीं माने थे और अद्विक ने तुमें एक कार गिफ्ट की थी दर्शन हां हां और उसकी वजह से पार्थ उसकी वजह से तुमने एक एक्सिडेंट कर दिया था जिसमें एक औरत की जान चली गई थी दर्शन सर नीचे करके हां उसके विए मैं आज तक कभी खुद को माफ नहीं कर पाया और उसी के चलते भाई ने भी मुझे लंदन भेज दिया था सबसे दूर पर तुम ये बाते आज क्यों कर रही हो पार्थ क्योंकि उस एक्सिडेंट में एयर कोई नहीं पीऊ की माँ की डेथ हुई थी किया दर्शन का मूँ हिरानी से खुला रह गया पार्थ ने बताना शुरू किया जब उस दिन पीऊने अपने प्यार का इजहार मुझे किया था तब उसने बताया था वो इन दोर से यहां आई है और उसके माँ बाप बच्चपन में ही चल बसे थे तब तक सब ठीक था फिर जब हम अक्सर बाते किया करते थे तब उसने मुझे अपनी माँ के बारे में बताया था कि उसके पापा तो जब वो बहुत छोटी थी तब ही गुजर गए थे उसकी पूरी दुनिया उसकी माँ थी उसका और कोई नहीं था उसकी माँ दिन भर काम करती और उसे पढ़ाई लिखाई करवाती दोनों माँ बेटी ही एक दूसरे का सहारा थी उसकी माँ पीहू की अच्छी पढ़ाई परवरिश के लिए उसे मुंबई ले आई थी ताकि वो आगे यहां कोई मुकाम बना सके पीहू इस समय 16 साल की थी उसने अपनी माँ को अपना जीवन और उसके सपनों को अपना सपना मान लिया था उसे नीन दाती अपनी माँ की गोद मैन वो दस में पढ़ रही थी उनकी जिन्दगी खूबसूरती से चल रही थी जब तक तुमने उसकी मां का एक्सिडेंट इतना कहकर पार्थ चुप हो गया दर्शन की आँखे बह रही थी उसने अपने जिदबच्पने और अपने शौक के चलते किसी की जिन्दगी उजाड़ दी थी मुझे ये सब उसी के दोस्तों उसकी डॉक्टर से पता चला जब एक बार उसका फोन मेरे केबिन में रह गया उस पर साइकाइटरस्ट लिखा था इसलिए मैंने उठा लिया और डॉक्टर ने मुझे उसी बारे में कुछ चोकाने वाले सच बताय जिन्हे सुनकर मैंने उस से नौकरी की तरह सलूप करते थे बस उस वक्त पीवू को अपनी मां की बहुत याद आती ऐसे ही दिल में उसके गुबार भरता गया और वो अपनी मां से बाते करने लगी खुद में ही उसमें सब कुछ नॉमल था पर उसकी मां जैसे हमेशा उसके साथ होती उसकी मां जो बाते उससे किया करती थी उससे वो बहुत प्रभावित थी और उन कहानियों से जो उसकी मां उसे सुनाया करती ऐसा नहीं है वो ये सब नहीं जानती उसने एक दो बार डॉक्टर से कंसल्ट किया पर वो बार बार बीच में ही इलाज छोड़ देती उसे अपनी इसी दुनि मुझ से हुई मैं निधी को पसंद नहीं करता था उसे पریशान करने के लिए अक्सर मैं पीवू से बहुत अच्छे से बात करता जिससे पोहू मुझे पसंद करने लगी और उसने मुझसे इजहार कर दिया मैंने भी उसे हां कह दिया और धीरे धीरे जब मेरी दोस्ती निध पहुचाने की कोशिश की मुझे सचाई काफी पहले पता चल चुकी थी और मैंने सोच भी लिया था कि मैं पीवू का लाइफ पार्टनर बनकर उसे ठीक करूंगा पर निधी को चोट पहुचाने का मन वो बना चुकी है उसके लिए निधी उसके रास्ते का कांटा है जैसे उ उस एकसिडेंट में उसकी मां उसे दूर हो गई वैसे ही उसे लगता है निधी ने मुझे और पीवू को दूर किया है और इसलिए वो अपनी मां की मौत की भडास भी निधी को मार कर निकालना चाहती है उसमें निधी को इमोशनली बहुत चौर्चर किया है अगर मैंने उ उसका साथ दिया तो भी वो निधी को नहीं छोड़ेगी इसलिए मैंने निधी से शादी करने का नाटक किया है इसे हजम करना उसके लिए मुश्किल होगा पर वो इससे रियलिटी में आ सकेगी मुझे उससे ये यकीन दिलाना होगा कि मैंने निधी से बदला लेने के ये बरदाश्ट नहीं कर पाएगी और एमोशन्स में आकर अगर उसने पीहू को थोड़ा भी कुछ बता दिया सब गलत हो जाएगा वो नहीं जानती की पीहू कैसे उसे अपनी बातों में फसा सकती है और उसे मार सकती है मैं उसे यहां से बाहर भी नहीं निकलने दूंगा। दर्शन को अब सब समझ आ चुका था तो इन सब में पूरी की पूरी गलती सिर्फ उसकी थी जिसकी सजा बाकी तीनों को मिल रही है वो आशू पोंच कर बोला पीहू अब मेरी जिम्मेदारी है जब भी तुम निधी को ये सारी सच्चाई बताओ मेरे लिया माफी मांग ल क्योंकि मैं अब पीहू से शादी करने जा रहा हूँ अब उसकी देखवाल मेरा जिम्मा है जब तक वो ठीक नहीं हो जाती मैं चैन से नहीं बैठूँगा पर इसमें बहुत खत्रा है दर्शन मैंने उसकी जिन्दगी तबाह की है मुझे इसका पश्चाताप करना है अगर